चलिए स्वागत है आप सभी बच्चों का इस हंड्रेड प्रोग्राम सीरीज़ के अंदर। हम लोग टारगेट लेकर के चल रहे हैं क्लास ट्वेल्थ computer science और आपको पता है कि अगर आपके एग्ज़ाम की बात करें तो आपके पास में बच्चा टेक्स्ट फाइल से रिलेटेड थ्री मार्क्स का प्रोग्राम आता है, आपको बाइनरी फाइल से रिलेटेड प्रोग्राम आएगा फोर या फाइव मार्क्स का, आपको सी एस वी से रिलेटेड प्रोग्राम आ सकता है फोर या फाइव मार्क्स का, आपको स्टैक से रिलेटेड प्रोग्राम डेफिनेटली आता है जो कि तीन नंबर का, लिस्ट से आपको प्रोग्राम आता है जो कि थ्री मार्क्स का। तो ये आपके एग्ज़ाम के अंदर प्रोग्रामिंग वाले पोर्शन की सारी कहानी है, ठीक है। अब प्रोग्रामिंग यहीं पर ही ख़त्म नहीं हो जाती है, आपकी जो प्रैक्टिकल की फ़ाइल बनेगी ना, जो आपकी प्रैक्टिकल की फ़ाइल बनेगी उसके अंदर भी आपको मिनिमम ट्वेंटी मैक्सिमम कितने भी हो सकते हैं आपको प्रोग्राम्स ऐड करने होते हैं। तो ये सारे प्रोग्राम्स हम लोग यहाँ पर करेंगे। अभी हम लोग क्योंकि तो टेक्स्ट फाइल कर रहे हैं तो हम टेक्स्ट फाइल से ये प्रोग्राम्स जो हंड्रेड सीरीज़ है इसको स्टार्ट कर रहे हैं और आज हम पहले प्रोग्राम के साथ में हैं, राइट। एंड इसमें अगर आपको लगता है कि मुझे ये वाला ऐड करना है, ये वाला ऐड करना है, जो भी अगर आपको लगे तो वो बिल्कुल आप मेरे को बता सकते हो। एंड आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं इसको और चलिए फिर स्टार्ट करेंगे यहाँ पर। और पहला प्रोग्राम हम लोग शुरू करते हैं फ़ाइल हैंडलिंग से रिलेटेड। अब आप फाइल हैंडलिंग का ये जो टेक्स्ट फाइल का प्रोग्राम सामने आपको दिखाई दे रहा है, इसको करने के लिए आपको जो है टेक्स्ट फाइल वो आपको देखनी होगी कि इसमें रीड राइट ये सारे ऑपरेशन कैसे काम करते हैं, मोड क्या होता है, R mode, A mode, W mode, इनका अलग-अलग मतलब क्या होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल करनी है। और तो चलिए स्टार्ट करेंगे और नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर अपने विचार ज़रूर प्रकट करना और दूसरी चीज़ चैनल भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए create a file and check total number of length. So हमें क्या करनी है, लेंथ चेक करनी है, ठीक है, कि भाई हमारे पास में टोटल नंबर ऑफ लेंथ या फिर लाइन कितनी है, ठीक है। आ, हमें एक ऐसी फाइल क्रिएट करके उसमें टोटल नंबर ऑफ लेंथ बोले तो लाइंस को हम लोग यहाँ पर चेक करें। इसने ब्रैकेट के अंदर लेंथ को डिनोट कर रखा है ना, इट डजेंट मीन कि the total number of character, but अगर टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर होते तो वो भी हम कैसे करते। तो चलिए बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है। आ, हम इसके लिए क्या करते हैं, एक फ़ाइल बना लेते हैं, बट हम फंक्शन के अंदर बनाते हैं। फाइल वन करके मैंने इसको आ, जो है नाम दे दिया। एंड अब हम क्या करते हैं, फाइल इज इक्वल्स टू, हमें फाइल को क्रिएट करना है ना, ओके कूल। इसने क्रिएशन के लिए बोला है, create a file. It means to say कि हमें क्रिएट करने के बाद उसमें डेटा भी पुट करना होगा। ओके सो हम डॉट टी एक्स टी इसको नाम दे देते हैं अपर, ठीक है। अपर हमारे पास ये फाइल है, इसमें कुछ डेटा पड़ा है तो हम इसमें अपना नया डेटा डाल देंगे, ठीक है। तो अब मैं इसमें डब्ल्यू प्लस मोड है जिसको यूज़ करूँगी क्योंकि मुझे राइट करना है, देन मुझे उसमें से डेटा रीड करना है, है ना। ओके तो मैं क्या करने वाली हूँ यहाँ पर अपनी, एक सेकेंड रुकिए, तो मैं क्या करने वाली हूँ यहाँ पर आ, जो है अब डेटा को राइट करूँगी, ठीक है। तो फाइल डॉट राइट लाइंस का भी यूज़ कर सकते थे आप और राइट का भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि मल्टीपल लाइंस है तो मैं राइट यूज़ कर लेती हूँ। राइट और इसमें फ़र्स्ट लाइन लिखती हूँ से hey I am first line, ठीक है। फिर मैं इसमें न्यू लाइन कैरेक्टर दे देती हूँ एंड then मैं यहाँ पर लिखती हूँ hey I am second line, new line character. Okay, तो बाहर निकल करके हम थ्री लाइंस इनपुट करते हैं। तो मैं क्या कह रही हूँ यहाँ पर, hey I am third line, ठीक है। तो ये मेरा डेटा है जो कि राइट हो जाएगा मेरी फाइल के अंदर। अब देखिए क्या है कि जब आपका डेटा राइट हो जाएगा ना, राइट होने के बाद में आपकी फ़ाइल का पॉइंटर कहाँ आएगा? आप बोलोगे कि मैम फाइल पॉइंटर लास्ट में चला जाएगा। तो उसको शुरू में लाने के लिए हमें क्या करना होगा, हम सीक का यूज़ करेंगे, जो कि मैंने टेक्स्ट फाइल है ना जो आ, हमारी प्लेलिस्ट उसके अंदर डाल रखा है सीक और टेल का यूज़, तो आप वहाँ से उसको कर लेना। तो अभी हम क्या करते हैं, फाइल डॉट सीक, तो सीक बोले तो ज़ीरो मैंने कर दिया। इट मीन्स कि हमारी जो पॉइंटर है फाइल का वो लास्ट में चला गया ना, उसके बजाय वो शुरू में आ जाए, ठीक है। अब शुरू में आ गया, अब हमें क्या करना है, लाइंस को काउंट करना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, डेटा इज इक्वल्स टू, और हमारे पास में जो हमारी फाइल है उसको मैंने रीड लाइंस कर लिया, ठीक है। रीड लाइंस बोले तो क्यों किया है, क्योंकि आंसर लाइंस के थ्रू लिस्ट में आ जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, हम कहेंगे total number of lines are, तो हम यहाँ पर अपनी लाइंस को डाल देंगे। तो फॉर्मेट फंक्शन यूज़ करते हुए मैं यहाँ पर लेंथ ऑफ डेटा कर दूंगी, ठीक है। तो इसके थ्रू मेरे पास टोटल नंबर ऑफ लाइंस आ जाएगा। अगर ये टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर होते तो, तो आप एक वेरिएबल ले लेते और उसके अंदर डालते फाइल डॉट रीड, ठीक है। अब रीड करके एक एक कैरेक्टर से आपका डेटा आ जाता। तो अब आप क्या कहते, टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर लिख दो, ठीक है। आ, कितने हो गए आपके पास में, बस कैरेक्टर्स, राइट, ठीक है। तो अब अपने इसको रन करके देखें, और इसके लिए मैं नाम देती, इसको कॉल करती हूँ फंक्शन को, कोई गलती होगी तो हमें बीच में पता चल जाएगा। आ, तो देखिए टोटल नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स में बोले तो ज़ीरो क्यों आ रहा है, total number of character, length of data, that's totally okay okay okay, that's my bad. Guys अभी क्या किया है, देखो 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 देखो, इसमें लॉजिक वाली चीज़ है। आपने एक जगह तो लॉजिक पकड़ लिया लेकिन दूसरी जगह लॉजिक नहीं पकड़ पाए। मैं बताती हूँ क्या हुआ।
देखिए क्या हुआ, हमने पहले पहले फंक्शन को कॉल किया, डब्ल्यू प्लस मोड किया because we know कि हमें डेटा को राइट करना है, क्रिएट करना फाइल को, तो हम उसको उसमें डेटा राइट करेंगे एंड then उसमें से हम डेटा रीड करेंगे, ठीक है। तो हमने राइट लाइन से तीन लाइनों को एंटर कर दिया, ठीक है, क्योंकि सारा डेटा उसमें स्ट्रिंग के फॉर्म में ही जाएगा, लेकिन हमने उसको लिस्ट बना करके राइट लाइन्स के थ्रू भेज दिया। अब हमारी जो फाइल का पॉइंटर है ना, वो कहाँ चला गया, वो अंत में चला गया, लास्ट में। तो ये मुझे पता था कि लास्ट में चला जाएगा, क्योंकि आपने जब सारी चीज़ें लिखी हैं कॉपी में तो आप लास्ट में पहुंच गए ना। अब आपको शुरू में आना है, that's why you are using here a seek function. Seek function का ज़ीरो का मतलब है कि आप शुरू में चले गए, चले गए, कूल। अब आप क्या कर रहे हो, यहाँ पर राइट लाइंस का यूज़ कर रहे हो। किसका? राइट लाइंस का यूज़ कर रहे हो। अब आपने राइट लाइंस का मतलब क्या यूज़ किया कि आपने एक एक जो लाइन है ना आपकी फ़ाइल की, वो इसमें आ गई। अब इसका जो रिटर्न टाइप है वो क्या है, इसका रिटर्न टाइप है आपके पास में लिस्ट। तो अगर आपके पास में एक लिस्ट है तो क्या तुम उसकी लेंथ नहीं जान सकते? We have a function which is len function, है ना, टू गेट टू नो क्या उसकी लेंथ जिसकी भी आपने जो भी इसके पैरामीटर में डाला है। अब आप फाइल के लास्ट में पहुंच चुके हो, तो आपको यहाँ पर दोबारा से रीड ऑपरेशन परफॉर्म करने से पहले आपको फाइल पॉइंटर को स्टार्टिंग में लाना होता, ठीक है। So that's why the answer that is coming zero, ठीक है। तो चलिए अब हम करेंगे, तो अब ये हमें टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर्स बताएगा। फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग हम एक और चीज़ कर सकते हैं यहाँ पर। आ, मैं यहाँ पर लाइन, तो मैं यहाँ पर दो स्पेस दे देती हूँ। तो अभी फिफ्टी थ्री है तो फिफ्टी फोर, फिफ्टी फाइव, ठीक है। तो अभी मैं दोबारा करती हूँ तो फिफ्टी फाइव आना चाहिए। ओहो, यहाँ करने से क्या होगा, यहाँ करना चाहिए ना हमें। Lines are one two, sorry sorry sorry, that's again my bad. First के अंदर एक दो तीन, तो fifty three and three, fifty six आना चाहिए हमारे पास में, ठीक है। सो फिफ्टी सिक्स is coming. तो एक बार मैं आपको इसको यहाँ पर समझा देती हूँ, इसके लिए इसका फॉर्मेटिंग थोड़ा सा सेट कर देते हैं। ओके कूल। सो अंडरस्टैंड करते हैं इसको कि इसमें हुआ क्या है। हमने फंक्शन कॉल किया, हमारी फाइल डब्ल्यू प्लस मोड में ओपन हो गई। It means कि आप पहले डेटा राइट कर लो, उसके बाद आप रीड कर लेना। सो, जैसा इसने बोला हमने डेटा को राइट कर लिया। हमने कितनी लाइनें की? तीन लाइनें। तो पहली लाइन, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, ये तीनों लाइनें इसके अंदर जा कर के राइट हो गई। अब हमने ये किस वजह से किया, क्योंकि जब आपने तीनों लाइनें डाली ना तो आप कहाँ थे, लास्ट में, इस वजह से आपको ज़ीरो पर लाना पड़ेगा। अब ज़ीरो पर लाए तो आपने राइट लाइंस दोबारा किया, तो ये सारा जो डेटा था ना ये लिस्ट की फॉर्म में ही आपके पास में इस डेटा के अंदर आ गया। अब आपने उसका लेंथ जाना, तो अगर आपको कैरेक्टर जानने हैं तो आपने सीक ज़ीरो किया दोबारा से, क्योंकि फिर से आपको शुरू में लेकर के आना है। फिर शुरू से लेकर के एंड तक सारा data char by char read किया और यहाँ पर आपके पास 53 या जितने भी कैरेक्टर थे वो आपको पता चल गए।
ठीक है। सो अब अगले प्रोग्राम के अंदर आपको मिलते हैं, राइट। तो चलिए फिर bye bye and God bless you. नीचे कमेंट सेक्शन में अपने विचार ज़रूर प्रकट करना और मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। बाय।